नमो नारायण। संक्षिप्त वाल्मीकि रामायण भाग चौवालीस। राम कैसे समुद्र पार कर लंका पहुँचे। हनुमान जी से सीता की सूचना मिलने के बाद राम, लक्ष्मण और सभी वानर आदि का विचार था कि जल्दी से लंका जाकर रावण के अत्याचारों से सीता को मुक्त कराना चाहिए। सारी तैयारी कर सेना समुद्र किनारे पहुँच गई। अब सबसे बड़ी समस्या थी समुद्र पार करने की। वहीं जब वे सब शिविर लगाकर रुके हुए थे और समुद्र पार करने के उपाय सोच रहे थे, उसी दौरान रावण का भाई विभीषण अपने चार मंत्रियों सहित उनसे आ मिला। उनकी सेना के खूबियों और खामियों को समझने के लिए और अगर संभव हो तो उनमें फुट पैदा करने के लिए रावण ने अपने दो जासूस भी उनके शिविर में भेजा। और यहीं समुद्र पार करने के लिए पुल बना जिसे आज भी राम सेतु कहते हैं। रामेश्वरम और लंका के बीच सेतु जैसा ढांचा आज भी है जिसके मानव निर्मित या प्रकृति निर्मित होने पर आज भी बहस चल रहा है। राम सेतु प्रभु कृपा, मनुष्य के दृढ़ निश्चय और प्राचीन काल के तकनीकी प्रगति का प्रतीक बन गया। ये समस्त घटनाक्रम वाल्मीकि रामायण में इस तरह है। समुद्र से रास्ता देने के लिए आग्रह। समुद्र पार करने के लिए विचार विमर्श के बाद राम ने ये निर्णय किया कि पहले समुद्र से आग्रह पूर्वक रास्ता मांगा जाए, अगर इससे काम नहीं चले तभी शक्ति अपनाया जाए। तदनुसार राम कुश के आसन पर तीन दिन तक समुद्र के किनारे बैठे रहे। रावण द्वारा राम और सुग्रीव में फुट डलवाने के लिए गुप्तचर भेजना। राम जब समुद्र से रास्ता मांगने के लिए बैठे थे, उस समय रावण के की सभा में भी विचार विमर्श चल रहा था। शत्रु निकट था, अपना भाई भी उनसे जाकर मिल गया था। उसका गुप्तचर शार्दुल ने ये सारा हाल रावण को कह सुनाया। उसने सुग्रीव और राम ने फुट डलवाने या सुग्रीव को अपने तरफ मिलाने के लिए प्रयास करने का सुझाव दिया। इस सुझाव को मानते हुए रावण ने अपने मंत्री शुक को राम के शिविर में दूत बनाकर भेजा। रावण के समझाने के अनुसार शुक एक पक्षी तोता बनकर वहां पहुंचा जहां सुग्रीव थे। वह आकाश में ही स्थित होकर सुग्रीव को रावण सा संदेश देने लगा, लेकिन वहां उपस्थित वानरों को उसकी बातों से क्रोध आ गया। उन्होंने उछलकर शुक तोता को पकड़ लिया और कैद कर लिया। सभी वानर उसे मारने लगे। वह जोर से चीखते हुए राम से अपने को छुड़ाने के लिए पुकार उठा। राम ने देखा तो उसे दूत समझकर मुक्त कराकर वापस लंका भेज दिया। राम का समुद्र पर क्रोध। इधर तीन दिन तक समुद्र किनार बैठे रहने का कोई परिणाम नहीं निकला। तब राम को क्रोध आ गया। क्रोधित होकर उन्होंने कहा कि अगर समुद्र इस तरह विनती करने से नहीं मानता है तब वे बाण मारकर उसे सूखा देंगे।
उन्होंने एक अत्यंत तेजस्वी बाण समुद्र में छोड़ा। इससे समुद्र में भयंकर तरंगे उठने लगी। सभी जीव जंतु डर गए। जब वे दूसरा बाण चलाने लगे तब लक्ष्मण जी ने उन्हें रोक दिया। उन्होंने उन्हें शांत करते हुए कहा कि उनके इस प्रकार क्रोध करने से समुद्र के समस्त जीव जंतु भी नष्ट हो जाएंगे। महर्षि और देवर्षि भी ऐसा नहीं चाहते थे, पर राम का क्रोध शांत नहीं हुआ। वे समुद्र को कठोर वचन कहते हुए एक बाण लेकर ब्रह्मास्त्र से अभिमंत्रित करने लगे। उनके ऐसा करते ही समस्त संसार में विनाश के चिन्ह प्रकट होने लगे। तब घबराकर समुद्र अपने जल के बीच से स्वयं समुद्र मानव रूप में प्रकट हुआ। उसने हाथ जोड़कर राम से क्षमा प्रार्थना किया। समुद्र को क्षमादान। समुद्र ने अपने को पार करने के लिए राम के एक वानर सेनापति, जिसका नाम नल था, जो कि वास्तव में विश्वकर्मा के पुत्र थे, के द्वारा समुद्र पर पुल बनाने का सुझाव दिया। उन्होंने यथाशक्ति इस कार्य में सहयोग देने का भी आश्वासन दिया। राम को यह विचार पसंद आया, लेकिन अब समस्या ये हुई कि राम ने जो बाण धनुष पर चढ़ा लिया था वह अमोघ था और एक बार धनुष पर चढ़ जाने के बाद बिना लक्ष्य भेदन के वापस नहीं आता था। समुद्र ने अपने उत्तर की ओर स्थित क्रूर कर्म करने वाले लोगों के देश द्रुमकुल्य की तरफ इस बाण को चलाने का सुझाव दिया। राम ने ऐसा ही किया। वह वह समस्त क्षेत्र बाण के प्रभाव से मरुस्थल में परिणत हो गया। वहां के जलाशय सूख गए। लेकिन राम ने ये भी आशीर्वाद दिया कि यह मरु प्रदेश पशुओं के लिए हितकारी होगा, यहाँ रोग कम होंगे। समुद्र के पास का यह मरु प्रदेश मरुकांतार कहलाया। समुद्र पर पुल का निर्माण और समुद्र पार कर लंका पहुंचना। समुद्र के चले जाने के बाद राम ने नल को बुलाया और उन्हें पुल बनाने का आदेश दिया। नल अपनी यह शक्ति भूल गया था, समुद्र के कहने से उसे याद आया। नल ने प्रसन्नता से यह कार्य शुरू किया। नल के निर्देशानुसार पुल बनाने का कार्य शुरू हुआ। सभी वानर अपनी शक्ति के अनुसार वृक्ष, शिला आदि लाने लाने लगे। अंततः पांच दिन में सौ योजन लंबा पुल समुद्र पर बन गया। पुल बनने के बाद उसके दक्षिणी तट, जिधर लंका था, पर विभीषण के नेतृत्व में कुछ योद्धा पुल की रक्षा के लिए तैनात हो गए। फिर सारी सेना इस पुल से होकर समुद्र पार कर उस द्वीप पर आ गई जिस पर लंका बसा था।